नमस्ति दोस्तों, दोस्तों आज की कहानी का नाम है रानी सारंदा, इसके लेखक है मुणसी प्रेमचन, आवाज सवीता दैया इस कहानी में अनिरूद उंदेला का राजा है, सीतला उसकी पत्नी है और सारंदा उनकी बहन है आपस में इनकी बातचीत, जब राजा हार कर या बिना लड़ाई की वापस चला आता है आनिरूद, तो सारंदा उसको किस प्रकार से लतारती है और उसकी पत्नी उसके विशे में क्या कहती है इन सब बातों का ताना बाना बुनकर ये कहानी बनाई गई है, लेज ये पेश है कहानी रानी सारंदा अंधेरी रात के सन्नाटे में घसान नदी चट्टानों से टकराती हुई, ऐसी सुहावनी मालूम होती थी, जैसे घुमर घुमर करती हुई चक्या नदी के दहिने तट पर एक टीला है, उस पर एक पुराना दुर्ग बना हुआ है, जिसको जंगली रक्षों ने गिर रखा है टीले के फूर्व की और चोटा सा गाउं है, ये गड़ी और गाउं दोनों एक बुन्देला सरकार के कीरती चिन्न है शदाबदिया व्यतित हो गई, बुन्देल खंड में कितने ही राज्यों का उदे और अस्थ हुआ, मसल्मान आहे और बुन्देला राजा उठे और गिरे कोई गाउं कोई इलाका ऐसा न था, जो इन दुर अवस्थाओं से पीडित न हो, मगर इस दुर्ग पर किसी शत्रू की विजय पता का ने लराई और इस गाउं में किसी विद्रो का भी परदारपन ने हुआ, ये उसका सुभाक्य था अनिरुद सिंग वीर राजबुथ था, वह जमाना ही ऐसा था, जब मनुश्य मात्र को अपने बहुबल और प्राकर्म ही का भरोसा था एक और मुसल्मान सेनाई पैर जमाई खड़ी रहती थी, दूसरी और बल्वान राज़ा अपने निर्बल भाईयों का गला घोटने पर कत पर रहते थे अनिरुद सिंग के पास सवारों और पियादों का एक छोटा सा मगर सजीव दल था इस से वह अपने कुल और मर्यादा की रक्षा किया करता था उसे कभी चैन से बैठना नसीव न होता था तीन वर्ष पहले उसका विवाह सीतला देवी से हुआ था मगर अनिरुद विहार के दिन और विलास की राते पहड़ों पर काटता था और शीतला उसकी जान की खैर मनाने में वह कितनी बार पती से अनुरुद गर चुकी थी कि कितनी बार उसके प्यारों पर गिर कर रोई थी कि तुम मेरी आँखों से दूर नहो मुझे हारिद्वार ले चलो मुझे तुमारे साथ वनवास अच्छा है यह वियोग अब नहीं सहा जाता उसने प्यार से कहा जिद से कहा विने की मगर अनिरुद बुन्देला था शीतला अपने किसी हत्यार से उसे प्रास्तने कर सकी अंधीरी रात थी सारी दुनिया सोती थी तारे आकाश में जागते थे शीतला देवी पलंग पर पड़ी करवटे बदल रही थी और उसकी ननन्द सारंदा फर्ष पर बैठी मधुर स्वर में गाती थी बिनुर गवीर कटत नहीं रेन सीतला ने कहा जी न जलाओ क्या तुम्हें भी निंद नहीं आती सारंदा तुम्हें लोरी सुना रही हूं सीतला मेरी आखों से तो निंद लोप हो गई सारंदा किसी को ढूंडने गई हूंगी इतने में द्वार खुला और एक गठे हुए बदन की रूप वान पूरुष ने भीतर प्रवेश किया वहे अनिरुद था उसके कपड़े भीगे हुए थे और बदन पर कोई हत्यार ने था सीतला चारपाई से उतर कर जमेन पर बैठ गई सारंदा ने पूछा बहिया ये कपड़े भीगे क्यों है अनिरुद नदी तैर कर आया हूँ सारंदा हत्यार क्या हुए अनिरुद चिन गए सारंदा और साथ के आदमी अनिरुद सबने वीरगती पाई शीतला ने दवी जवान से कहा इश्वर नहीं कुशल किया मगर सारंदा के तेवरों पर बल पड़ गए और मुख मंडल गर्व से सतेज हो गया बोली भाईया तुमने कुल की मर्या दाखो दी ऐसा कभी न हुआ था सारंदा भाई पर जान देती थी उसके मुह से ये धिकार सुनकर अनिरुद लज्जा और खेद से विकल हो गया वहे बिरांगनी जिसे शन भर के लिए अनुराग ने दभा लिया था फिर ज्वलंध हो गई वहे उल्टे पाउन लोटा और ये कहकर बाहर चला गया कि सारंदा तुमने मुझे सदैव के लिए सचित कर दिया यह बात मुझे कभी न भूलेगी अंधेरी रात थी आकाश मंडल में तारों का प्रकाश बहुत धुंदला था अनिरुद किले से बाहर निकला पल भर में नदी के उस पर जा पहुंचा और फिर अंधकार में लुफ्त हो गया शीतला उसके पीछे-पीछे किले की दिवारों तक आई मगर जब अनिरुद छलांग मार कर बाहर खुद पड़ा तो वह विरहनी चटान पर बैठ कर रोने लगी इतने में सारंदा भी भई यहां पहुंची शीतला ने नागिन की तरह बल खा कर कहा मरियादा इतनी प्यारी है सारंदा हाँ शीतला अपना पती होता तो हिरदे में चिपा लेती सारंदा ना छाती में चुरा चुबा देती शीतला ने एट कर कहा चोली में चिपाती फिरोगी मेरी बात गिरहे में बांधलो सारंदा जिस दिन ऐसा होगा मैं भी अपना वचन पूरा कर दिखाऊंगी इस घटना के तीन महीने पीछे अनिरुद महरोनी को जीत करके लोटा और साल भर पीछे सारंदा का विवा और छा के राजा चंपत राए से हो गया मगर उस दिन की बाते दोनों महीलाओं के हिर्दैस्थल में काटे की तरह खटकती रही राजा चंपत राए बड़े प्रतिभाशाली पूरुष थे सारी बुंदेला जाती उनके नाम पर जान देती थी और उनके प्रभूत्व को मानती थी गद्दी पर बैठते ही उन्होंने मुगल बादशाओं को कर देना बंद कर दिया और वे अपने बहुबल से राज्य विष्थार करने लगे मुगलों की सेनाएं बार बार उन पर हमले करती थी पर हार कर लोट जाती थी यही समय था कि जब अनिरुद ने सारंदा का चंपत राय से विवा कर दिया सारंदा ने मुह मांगी मुराद पाई उसकी ये अभिलाशा कि मेरा पती बुंदेला जाती का खुल तिलक हो पूरी हुई यदपी राजा के रनिवास में पांच रानिया थी मगर उन्हें शिग्र ही मालूम हो गया कि वह देवी जो हिर्दे में मेरी पूजा करती है सारंदा है परंतु कुछ ऐसी घटनाई हुई कि चंपत राय को मुगल बाद शाह का आशरित होना पड़ा वे अपना राज्य अपने भाई पहाड सिंग को सौप कर देहली चले गए ये शाह जहा के शाशनकाल का अंतिमभाग था सहजादा दारा शिको राजगी कारियों को समालते थे युवराज की आँखों में शील था और चित में उधार था उन्होंने चमपतराय की वीरता की कथाई सुनी थी इसलिए उनका बहुत आदर समान किया और कालपी की बहुमुले जागिर उनको भेट की जिसकी आमंदनी नो लाग थी ये पहला अवसर था कि चमपतराय को आहे दिन के लड़ाई जगडे से निम्रती मिली और उसके साथ ही बहुग विलास का प्राबले हुआ रात दिन आमोद परमोद की चर्चा रहने लगी राजा विलास में डूबे रानिया जड़ाउ गहनों पर रीजी मगर सारंदा इन दिनों बहुत उदास और संकुचित रहती वह इन रहष्यों से दूर दूर रहती ये निरत्य और गान की सबाएं उसे सूनी परतित होती एक दिन चंपत राए ने सारंदा से कहा सारंद तुम उदास क्यों रहती हो मैं तुम्हें कभी हास्ते नहीं देखता क्या मुझसे नाराज हो सारंदा की आँखों में जल भराया बोली स्वामी जी आप क्यों ऐसा विचार करते हैं जहां आप परसन है वहां मैं भी खुश हूँ चंपत राए मैं जब से यहां आया हूँ मैंने तुम्हारे मुख कमल पर कभी मनोहारेनी मुस्कराहट नहीं देखी तुमने कभी अपने हाथों से मुझे बेडा नहीं किलाया कभी मेरी पाग नहीं सवारी कभी मेरे शरीर पर शस्त्र न सजाए कहीं प्रेमलता मुर्जाने तो नहीं लगी सारंदा प्रान नात आप मुझे ऐसी बाते पूशते हैं जिसका उत्तर मेरे पास नहीं है यथार्थ में इन दिनों मेरा चित उदास रहता है मैं बहुत चाहती हूँ कि खुश रहूँ मगर बोज सा हरदे पर धरा रहता है चंपत राई स्वैम आनद में मगन थे इसलिए उनके विचार में सारंदा को ऐसंतुस रहने का कोई उचित कारण नहीं हो सकता था वे बोहें सिकोड कर बोले मुझे तुमारे उदास रहने का कोई विशेस कारण नहीं मालूम होता और चे में कुन सा सुकता जो या नहीं है सारंदा का चहरा लाल हो गया बोली मैं कुछ कहूँ अपना राज तो नहोंगे चमपत राई नहीं शोक से कहू सारंदा ओर्चे में मैं एक राजा की राने थी यहां मैं एक जागिरदार की चेरी हूँ ओर्चे में वह थी जो अवद में कोशल्या थी यहां मैं बादिशा के एक सेवक की इस्त्री हूँ जिस बादिशा के सामने आज आप सादर से सिर जुखाते हैं वहे कल आपके नाम से कांपता था रानी से चेरी होकर भी परसन चित होना मेरे वश में नहीं है आपने यह पद और यह विलाश की समगरियां बड़े महंगे दामों में मोल ली हैं चंपत राय के नेत्रों पर से एक परदासा हट गया वे अब तक सारंदा की आत्मिक उच्चता को न जानते थे जैसे बे माबाप का बालक मा की चर्चा सुनकर रोने लगता है उसी तरह और चे की याद से चंपत राय की आखे सजल हो गई उन्होंने आदर युक्त अनुराग के साथ सारंदा को हरदे से लगा लिया आज से उन्हें फिर उसी उजड़ी बस्ती की फिकर हुई जहां से धन और कीर्ती की अभिलाशाएं खीचलाई थी मा अपने खोय हुए बालक को पाकर निहाल हो जाती है चंपत राय के आने से बुंदेल खंड निहाल हो गया और चे के बहग जागे नौबतें बजने लगी और फिर सारंदा के कमल नेत्रों में जाती अभिमान का आभास दिखाई देने लगा यहां रहते रहते महिनों बीत गए इस बीच में शहाजहां बिमार पड़ा पहले से इर्शा की अगनी दहक रही थी यह खबर सुनते ही ज्वाला परचंड हुई संगराम की तयारियां होने लगी शहाजादे मुराद और महियु दीन अपने अपने दल सजाकर दखिन से चले वर्शा के दिन थे उर्वरा भूमी रंग बिरंग से रूप भर कर अपने संद्रे को दिखाती थी मुराद और महियु दीन उमंगों से भरे हुए कदम बढ़ाते चले आ रहे थे यहां तक की धोलपूर के निकट चंबल के तट पर आ पहुँचे परन्तु यहां उन्होंने बादिशाही शेना को अपने शुभग अमन के निम्मित तयार पाया शहजादे आप बड़ी चिंता में पड़े सामने अगमे नदी लहरे मार रही थी कि किसी योगी के त्याग के सद्रस्य विवश होकर चंबत राय के पास संदेश भेजा कि खुदा के लिए आकर हमारी डूबती हुई नाव को पार लगाईए राजा ने भवन में जाकर सारंदा से पूछा इसका क्या उतर दूँ? सारंदा, आपको मदद करने होगी चंबत राय, उनकी मदद करना दाराशिकों से वेर लेना है सारंदा, ये सत्ते है परन्तु हाथ फैलाने की मर्यादा भी तो निभानी चाहिए चंबत राय, प्रिये, तुमने सोच कर जवाब नहीं दिया सारंदा, प्रानात, मैं अच्छी तरह जानती हूँ कि ये मार्क कठिन है और अब हमें अपने योधाओं का रक्त पानी के समान बहाना पड़ेगा परन्तु हम अपना रक्त बहाएंगे और चंबल की लहरों को लाल कर देंगे विश्वास रखिये कि जब तक नदी की धारा बहती रहेगी वैं हमारे वीरों की किर्तिगान करती रहेगी जब तक बुंदेलों का एक भी नाम लेवा रहेगा ये रक्त बिंदू उसके माथे पर केशर का तिलक बन कर चमकेंगे वायू मंदल में मेग राज की सेनाई उमड रही थी और चेक एक किले से बुंदेलों की एक काली घटा उठी और वेग के साथ चंबल की तरह चली परतेक सिपाही वीर रस से जुम रहा था साहरंदा ने दोनों राजकुमारों को गले से लगा लिया और राजा को पान का बीड़ा दे कर कहा बुंदेलों की लाज अब तुमारे हाथ है आज उसका एक एक अंग मुस्करा रहा है और हरदे खुलसित है बुंदेलों की ये सेना देखकर सहजादे फूले ने समाए राजा वहां की अंगुल अंगुल भूमी से परिचित थे उन्होंने बुंदेलों को तो एक आड में छिपा दिया और वे सहजादों की फोज को सजाकर नदी के किनारे किनारे पस्चिम की और चले दाराशुको को प्रम हुआ कि शत्रू किसी अन्य घाट से नदी उतरना चाहता है उन्होंने घाट पर से मोर्शे हटा लिए घाट में बैठे वे बुंदेले उसी ताक में थे बहार निकल पड़े और उन्होंने तुरंथ ही नदी में घोडे डाल दिये चंपत राये ने सहजादा दाराशुको को भुलावा देकर अपनी फोज घुमा दी और वे बुंदेलों के पीछे चलता हुआ उसे पार उतार लाया इस कठिन चाल में साथ घंटों का विलम हुआ परंतू जाकर देखा तो साथ सो बुंदेलों की लासे तड़प रही थी राजा को देखते ही बुंदेलों की हिमत बंद गई सहजादों की सेना ने भी अल्लाहु अकबर की ध्वन्नी के साथ दावा किया बादिशाही सेना में हल चल पड़ गई उनकी पंग्तियां चिन भी न हो गई हाथो हाथ लड़ाई होने लगी यहां तक की शाम हो गई रन भूमी रुदिर से लाल हो गई और आकाश में अंधेरा हो गया गमाशान की मार हो रही थी बादिशाही सेना सहजादों को दबायाती थी अक्षमात पस्चिम से फिर बुंदेला की एक लहर उठी और एक वेग से बादिशाही सेना की पुष्ट पर टकराई की उसके कदम उखड गए जीता हुआ मैदान हाथ से निकल गया लोगों को कुतुहल था कि ये देवी सहायता कहां से आई सरल सभाओ के लोगों की धार ना थी कि ये फतेह के फरिष्टे हैं सहजादों की मदद के लिए आई है परन्तु जब राजा चमपतराई निकट गए तो सारंदा ने घोड़े से उतर कर उनके पैरों पर सिर जोगा दिया राजा को अशिम आनंद हुआ ये सारंदा थी समर भूमी का द्रश्चे इस समय अत्त दुख में था थोड़ी देर पहले जहां सजे हुई वीरों के दल थे वहां आब बेजान लाशें तड़व रही थी मनुष्य ने अपने स्वार्थ के लिए अनादी काल से ही भाहियों की हत्या की है अब विजही सेना लूट पर तूट पड़ी पहले मर्द मर्दों से लड़ते थे वह वीर्ता और प्राकर्म का चित्र था ये निचता और दुरबलता की गलानी प्रद्य तस्वीर थी उस समय मनुसे पशु बना हुआ था अब वह पशु शे भी बढ़ गया था इस नोच खसोट में लोगों को बादशाही सेना के सेनापती वली बहादुर खां की लाश दिखाई दी उसके निकट उसका घोड़ा खड़ा हुआ था अपनी दुम से मख्या उड़ा रहा था राजा को घोड़ों का श्योग था देखते ही उस पर मोहित हो गया ये इराकी जाती का अतिसुंदर घोड़ा था एक-एक अंग साचे में ढला हुआ सिही किसी छाती, चीते किसी कमर उसका ये प्रेम और स्वामी भक्ति देखकर लोगों को बड़ा कुतुहल हुआ राजा ने हुकम दिया खाबरदार, इस प्रेमी पर कोई हथ्यार न चलाए इसे जीता पकड़ लो यह मेरे अस्तवल की शोबा बढ़ाएगा जो इसे मेरे पास ले आएगा उसे धन से निहाल कर दूँगा योधागन चारों और से लबके परन्तु किसी को सास न होता था कि उसके निकट जा सके कोई चुमकार रहा था कोई फंदे में फसाने की फिक्र में था पर कोई उपाई सफल न होता था वहां सिपाईयों का मेलासा लगा हुआ था तब सारंदा अपने खेमे से निकली और निर्वे होकर घुडे के पास चली गई उसकी आँखों में प्रेम का परकाश था चलका नहीं घुडे ने सिर जुका दिया रानी ने उसकी गर्दन पर हात रखा और वह उसकी पीट सहलाने लगी घुडे ने उसकी आचल में मुझे पालिया रानी उसकी रास पकड़कर खेमे की और चली घुडा इस तरह चुपचाप उसकी पीछे चला मानु सदेव से उसका सेवक हो पर बहुत अच्छा होता कि घुडे ने सारंदा से भी निश्ठूरता की होती ये सुंदर गोडा आगे चल कर इस राजपरिवार के निम्मित स्वर्न जटित मरग साबिध हुआ संसार एक रणशेत्र है इस मैदान में उसी सियनापती को विजह लाब होता है जो आफसर को पहचानता है वह आफसर पर जितने उत्सा से आगे बढ़ता है उतने ही उत्सा से अपत्ती के समय पीछे हट जाता है वह वीर पुरुष राष्टर का निर्माता होता है और इतिहाज उसके नाम पर यश्के फूलों की वर्षा करता है पर इस मैदान में कभी-कभी ऐसे सिपाई भी जाते हैं जो आवसर पर कदम बढ़ाना जानते हैं लेकिन संकट में पीछे हटाना नहीं जानते ये रणवीर पुरुष विजे को निती की भेट कर देते हैं वे अपनी सेना का नाम मिटा देंगे किन्तु जहाँ एक बार पहुँच गए हैं वहाँ से कदम पीछे नहाटाएंगे उनमें कोई विरलाही संसार शेत्र में विजे प्राप करता है किन्तु पराहे उसकी हार विजे से भी अधिक गवरवात्मक होती है अगर अनुभाव शील सेना पती रास्टों की निव डालता है तो आन पर जान देने वाला मुहने मोडने वाला सिपाही रास्टों के भावों को उच्च करता है और उसके हरदय पर नैतिक गवरव को अंकित कर देता है उसे इस कारिये शेत्र में चाहे सफलता नहीं हो किन्तु जब किसी वाके या सभा में उसका नाम जबान पर आ जाता है श्रोता गण एक स्वर से उसके किरती गोरव को प्रतिध्वनित कर देते हैं सारंदा आन पर जान देने वालों में थी सहजादा मुहिव दिन चंबल के किनारे से आगरे की और चला तो सोभागे उसके सिर पर मोर्चल हिलाता था जब वह आगरे पहुँचा तो विजे देवी ने उसके लिए सिहासन सजा दिया और रंग जेब गुनग्य था उसने बादशाई आपसरों के अपराध शमा कर दिये और उनके राज्येपद लोटा दिये और राजा चमपत राए को उसके बहुमुले करत्तों के उपलक्ष में बाराय हजारी मनसब परदान किया और चा से बनारस और बनारस से जमुना तक उसकी जागिर नियत की गई बुंदेला राजा फिर राज सिवक बना वहे फिर सुक विलास में डूबा और रानी सारंधा फिर प्राधिंता के शोग से गुलने लगी वली बहादूर खां बड़ा वाके चतुर मनुश्य था उसकी म्रदूता ने शिगर ही उसे बादशा आलमगीर का फिश्वास पातर बना दिया उस पर राज सभा में सम्मान की दृस्टी पढ़ने लगी खां सहाब के मन में अपने घोडे के हाथ से निकल जाने का बड़ा शोग था एक दिन कुमर चत्र साल उसी घोडे पर सवार होकर शैर को गया था वहे खां सहाब के महल की तरफ जा निकला वली बहादूर ऐसे ही अवसर की ताक में था उसने तुरंत अपने सेवकों को इशारा किया राजकुमार अकेला क्या करता पाउँ पाउँ घर आया और उसने सारंदा से सबसमाचर बयान किया रानी का चेहरा तम-तम आ गया बोली मुझे इसका शोक नहीं कि घोड़ा हाथ से गया शोक इसका है कि तु उसे खोकर जीता क्यों लोडाया क्या तेरे शरीर में बुंदेलों का रक्त नहीं है घोड़ा ने मिलता नहीं सही किन्तु तुझे दिखा देना चाहिए था कि एक बुंदेला बालक से उसका गोड़ा छेन लेना हसी नहीं है ये कहे कर उसने अपने 25 योदाओं को तैयार होने की अग्यादी स्वेम अस्त्राधारन किये और योदाओं के साथ वली बहादुर खां के निवासस्तान पर जा पहुँची खां सहाब उसी घोड़े पर सवार होकर दर्बार चले गए थे सारंदा दर्बार की तरफ चली और एक शण में किसी वेग गती नदी के सद्रश्य बादशाही दर्बार के सामने जा पहुँची ये कैफित देखते ही दर्बार में हलचल मच गई आधिकारी वर्ग इधर उदर से आकर जमा हो गए आलमगीर भी सहन में निकल आए लोग अपनी अपनी तलवारें सभानने लगे और चारों तरफ शोर मच गया कितने ही नेत्रों ने इसी दर्बार में अमर सिंग की तलवार की चमक देखी थी उन्हें वही घटना फिर याद आ गई सारंदा ने उच्च स्वर से कहा खान सहाब बड़ी लज्जा की बात है आपने वही वीर्ता जो चम्बल के तट पर दिखानी चाहिए थी आज एक अबुद बालक के समुक दिखाई है क्या ये उचित था कि आप उससे घोड़ा छीन लते वली बहादुर खा की आँखों से अगनी ज्वाला निकल रही थी वे कड़ी आवाद से बोले किसी गैर को क्या मजाल है कि मेरी चीज अपने काम में लाए रानी वह आपकी चीज नहीं मेरी है मैंने उसे रन भूमी में पाया है और उस पर मेरा अधिकार है क्या रन निती की इतनी मोटी बात भी आप नहीं जानते खान सहाब वह गोड़ा मैं नहीं दे सकता उसके बदले में सारा अस्त्वल आपके नजर है रानी मैं अपना गोड़ा लूँगी खान सहाब मैं उसके बराबर जोहरा दे सकता हूँ परन्तु गोड़ा नहीं दे सकता रानी तो फिर इसका निश्चे तलवार से होगा बुंदिला योधाओं ने तलवारें सोंत ली और निकट था कि दरबार की भूमी रक्ट से प्लावित हो जाए बादशा आलमगीर ने बीच में आगर कहा रानी साहिबा आप सिपाईयों को रोकें गोड़ा आपको मिल जाएगा परन्तु इसका मूले बहुत देना पड़ेगा रानी मैं उसके लिए अपना सरवश्व खोने को तयार हूँ बादशा जागीर और मनसब भी रानी जागीर और मनसब कोई चीज नहीं बादशा अपना राज्य भी रानी हाँ राज्य भी बादशा एक घुड़े के लिए रानी नहीं उस पदार्त के लिए जो संसार में सबसे अधिक मुल्लेवान है बादशा वे क्या है रानी अपनी आन इस भानती रानी ने अपने घोड़े के लिए अपनी विस्तृत जागीर उच्च राज और राज सम्मान सब हाद से खोया और केवल इतना ही नहीं बहवीशे के लिए काटे बोहे इस घड़ी से अंत दशा तक चमपत राय को शांती ने मिली राजा चमपत राय ने फिर और चे के किले में परदार्पन किया उन्हें मनसब और जागीर के हाद से निकल जाने का अतन्त शोक हुआ किन्तु उन्होंने अपने मुहों से सिकायत का एक भी शब्द नहीं निकाला बे सारंदा के सभाव को भली भानती जानती थे सिकायत इस समय उसके आत्म गोरों पर कुठार का काम करती कुछ दिन यहां शांती पुरोग वैतित हुए लेकिन बादशा सारंदा की कठोर बात भूला ने था वह शमा करना जानता ही ने था जो ही भाईयों की और से निश्चित हुआ उसने एक बड़ी सेना चंपतराय का गर्व चूर्ण करने के लिए भीजी और बाईस अनुभव शिल सरदार इस मुहीम पर नियुत किये शुबुकर्ण बुंदेला बादशा का सुवेदार था वह चंपतराय का बच्पन का मित्र और सहपाटी था उसने चंपतराय को प्रास्त करने का बिड़ा उठाया और भी कितने ही बुंदेला सरदार राजा से विमुक होकर पादशाई सुवेदार से आ मिले एक घोर शंगराम हुआ बाहियों की तलवारें रक्ट से लाल हुई यद्ध भी इस समर में राजा को विज़े प्राब्ध हुई लेकिन उसकी शक्ति सदा के लिए शिन हो गई निकट वर्ति बुंदेला राजा जो चंपतराय के बहु बल थे पादशा के कृपा कांक्शी बन बैठे साथियों में कुछ तो काम आये, कुछ दगा कर गए यहां तक की निज सम्बंदियों ने भी आखे चुरा ली परन्तु इन कठिनाईयों में भी चंपतराय ने हिमत नहीं हारी धीरज को न छोड़ा, उन्होंने औरचा छोड़ दिया और वे तीन वर्ष तक गुंदेल खंड के सगन परवतों पर छिपे फिलते रहे बादशाही सेनाए, शिकारी जानवरों की बांती सारे देश में मंटरा रही थी आये दिन राज्जा का किसने किसी से सामना हो जाता था सारंदा सदयव उनके साथ रहती और उनका साहस बढ़ाया करती बड़ी-बड़ी आपतियों में जब की धैरिये लुप्त हो जाता और आशा साथ छोड़ देती आत्मरक्षा का धर्म उसे समाले रहता है तीन साल के अंत में बादशा के सुबेदारों ने आलमगीर को सूचना दी कि इस शेर का शिकार आपके सिवाई और किसी से नह होगा उतर आया कि सेना को हटालो और गेरा उठालो राजा ने समझा संकट से निम्बरती हुई पर वह बाद सिग्र ही ब्रहमात्मक्षिध हो गई तीन सप्ता से बादशाई सेना ने और चा को ये रखा है जिस तरह कठोर वचन हरदे को छिद डालते हैं उसी तरह तोपों के गोलों ने दिवारों को छिद डाला है किले में 20,000 आदमी घिरेवे हैं लेकिन उनमें आधे से आधिक हिस्त्रियां और उनसे कुछ ही कम बालक हैं मर्दों की संख्या दिनों दिन न्यून होती जाती हैं आने जाने के मार्ग चारों तरप से बंध हैं हवा का भी गुजर नहीं रसद का सामान बहुत कम रह गया है हिस्त्रियां पुरूशों और बालकों को जिवत रखने के लिए आप उपवास करती हैं लोग बहुत आथाश हो रहे हैं ओरतें सूर्य नारैन की ओर हाथ उठा उठा कर शत्रू को कोस्ती हैं बालक वरंद मारे क्रोध के दिवारों की आड से उन पर पत्तर फेकते हैं जो मुश्किल से दिवार के उस पर जाप आते हैं राजा चंपतराय स्वयम जवर से पीडित हैं उन्होंने कई दिन से चारपाई नहीं छोड़ी उन्हें देखकर लोगों को कुछ डाडस होता था लेकिन उनकी बिमारी से सारे किले में निराशे चाया हुआ है राजा ने सारंदा से कहा आज शत्रू जरूर किले में घुसाएंगे सारंदा इश्वर ने करे कि इन आखों से वह दिन देखना पड़े राजा मुझे बड़ी चिंता इन आनातिस्त्रियों और बालकों की है गेहूं के साथ ये गुन भी पिस जाएंगे सारंदा हम लोग यहां से निकल जाएं तो कैसा रहेगा राजा इन आनातों को छोड़ कर सारंदा इस समय इने छोड़ देने में ही कुशल है हम नहीं होंगे तो शत्रू इन पर कुछ दया ही करेंगे राजा नहीं ये लोग मुझे से न छोड़े जाएंगे मर्दों ने अपने जान हमारी सेवा में आरपन कर दी है उनकी स्त्रियों और बच्चों को मैं कदापी नहीं छोड़ सकता सारंदा लेकिन यहां रहकर हम उनकी कुछ मदद भी तो नहीं कर सकते राजा उनके साथ प्राण तो दे सकते हैं मैं उनकी रक्षा में अपने जान लड़ा दूँगा उनके लिए बादशाही सेना के खुशामत करूँगा कारावास की कठनाया सहूँगा किन्तु इस संकट में उन्हें छोड नहीं सकता सारंदा ने लज्जित होकर सिर जोगा लिया और सोचने लगी निसंदे प्रिये साथियों को आग की आच में छोड़ कर अपने जान बचाना घोर निचता है मैं ऐसी स्वार्थंद क्यों हो गई हूँ लेकिन एका एक विचार उत्पन हुआ बोली यदि आपको विश्वास हो जाए कि इन आदमियों के साथ कोई अन्याय ने किया जाएगा तब तो आपको चलने में कोई बाधा नहीं होगी राजा सोचकर कोन विश्वास दिलाएगा सारंदा बाधिशा के सेनापती का प्रतिग्या पत्र राजा हाँ तब मैं सानन चलूँगा सारंदा विचार सागर में डूबी बाधिशा के सेनापती से क्यों कर ये प्रतिग्या कराऊं कोन ये प्रिस्ताव लेकर जाएगा और निर्दई ऐसी परतिग्या करने ही क्यों लगे उन्हें तो अपनी विज़े की पुरी आशा है मेरे यहां ऐसा निती कुशिल वागपट्टू चतुर कोन है जो इस दुस्तर कारिये को सिद्ध करे छत्र साल चाहे तो कर सकता है उसमें ये सब गुण मोजूद है इस तरह मन में निश्चे करके रानी ने चत्र साल को बुलाया यह उसके चारो पुत्रों में बुद्धिमान और सहासी था रानी उससे सबसे अधिक प्यार करती थी जब चत्र साल ने आगर रानी को परणाम किया तो उनके कमल नेतर सजल हो गए और हर्दे से दिर्ग निश्वास निकल गया चत्र साल माता मेरे लिए क्या अग्या है रानी आज लड़ाई का क्या ढंग है चत्र साल हमारे पचास योधा आप तक काम आ चुके है रानी पुंदेलों की लाज अब इश्वर के हाथ है चत्र साल हम आज रात को छापा मारेंगे रानी ने संक्षेप में अपना प्रिस्ताव चत्र साल के सामने उपस्तित किया और कहा यह काम किसी सोपा जाए चत्र साल मुझको रानी तुम इसे पूरा कर दिखाओगे चत्र साल हाँ मुझे पूर्ण विश्वास है अच्छा जाओ परमात्मा तुमारा मनौरत पूरा करे चत्र साल जब चला तो रानी ने उसे हरदे से लगा लिया और तब आकास की और दोनों हाथ उठा कर कहा दया ने थी मैंने अपना तरुन और होनहार पुत्र बुंदेलों की आन के आगे भेट कर दिया अब इस आन को निभाना तुमारा काम है मैंने बड़ी बहमूले वस्तु अरपित की है इसे स्विकार करो दूसरे दिन प्रातहकाल सारंदा सनान करके थाल में पूजा की समगरी लिए मंदिर को चले उसका चेहरा पीला पड़ गया था और आखें तले अंधिरा चाया जाता था वह मंदिर के द्वार पर पहुची थी कि उसके थाल में बाहर से आकर एक तीर गिरा तीर की नोक पर एक कागज का पूर्जा लिप्टा हुआ था सारंदा ने थाल मंदिर के चबुत्रे पर रख दिया और पूर्जे को खोल कर देखा तो आनंद से चेहरा खिल गया लेकिन यह आनंद शन भरका था हाई इस पूर्जे के लिए मैंने अपना प्रिये पुत्र हाथ से खू दिया है कागज के टुकडे को इतने महंगे दामों किसने लिया हुआ मंदिर से लोटकर सारंदा राजा चंपतराय के पास गई और बोली प्राणनात आपने जो वचन दिया था उसे पूरा कीजिए राजा ने चोंक कर पूछा तुमने अपना वादा पूरा कर दिया राणी ने वह प्रतिग्या पत्र राजा को दे दिया चंपतराय ने उसे गूर से देखा फिर बोले अब मैं चलूँगा और इश्वर ने चाहा तो एक बार फिर शत्रू की खवर लूँगा लेकिन सारन सच बताओ इस पत्र के लिए क्या देना पड़ा है राणी ने कुंठित स्वर से कहा बहुत कुछ राजा सुनू राणी एक जवान पूत्र राजा को बान सा लग गया पूछा कोन अंगद राए राणी नहीं राजा रतन्शा राणी नहीं राजा छत्र साल राणी हाँ जैसे कोई पक्षी गोली खाकर परों को फड़ फड़ाता है और तब बेदम होकर गिर पड़ता है उसी भानती चमपत राए पलंग से उचले और फिर अचेत होकर गिर पड़े छत्र साल उनका परमपिर्य पूत्र था उनके भविशे की सारी कामनाई उसी पर अवलंबित थी जब चेत हुआ तब बोले सारन तुमने बुरा किया अंधेरी रात थी रानी सारन्दा गोडे पर सवार चमपत राए को पालकी में बिठाए किले के गुप्त मार्ग से निकली जाती थी आज से बहुत काल पहले एक दिन ऐसी ही अंधेरी दुखमई रात री थी तब सारन्दा ने सितला देवी को कुछ कठोर वचन कहे थे सितला देवी ने उस समय जो भविशवाने की थी वह आज पूरी हुई क्या सारन्दा ने उसका जो उतर दिया था वह भी पूरा होकर रहेगा मध्यान था सूरी नारायन सिर्पर आकर अगनी की वर्षा कर रहे थे शरीर को जुलसाने वाली प्रचंड प्रखरवायू वन और परवत में आग लगाती फिरती थी ऐसा विदित होता था मानो अगनी देव की समस्त सेना गरस्ती हुई चली आ रही है गगन मंडल इस भहे से काप रहा था रानी सारंदा घोडे पर सवार चंपत राय को लिए पस्चिम की तरफ चली जाती थी और चा दस कोस पीछे छूट चुका था और प्रतीशन ये अनुमान स्थीर हो जाता था कि अब हम भै के शेत्र से बाहर निकलाए राजा पालकी में अचित पड़े हुए थे और कहार पसीने में सराबोर थे पालकी के पीछे पांच सवार गोड़ा बढ़ाय चले जाते थे प्यास के मारे सबका बुरा हाल था तालू सूखा जाता था किसी वरक्स की चहां और कुएं की तलास में आखें चारों और दोड रही थी अचानक सारंदा ने पीछे की तरफ फिर कर देखा तो उसे सवारों का एक दल आता हुआ दिखाई दिया उसका माथा ठनका कि अब कुशल नहीं है यहें लोग अवश्य हमारे शत्रू हैं फिर विचार हुआ कि शायद मेरे राजकुमार अपने आदमियों को लिए हमारी साहिता को आ रहे है नेराशे में भी आशा साथ नहीं चोड़ती कई मिनिट तक वे इसी आशा और बहे की अवस्ता में रही यहां तक की वह दल निकट आ गया और सिपाईयों के वस्तर साफ नजर आने लगे राणी ने एक ठंडी सांस ली उसका शरीर त्रन बत कापने लगा ये बादशाई सेना के लोग थे सारंदा ने कहारों से कहा डोली रोक लो बुंदेला सिपाईयों ने भी तलवारें खीच ली राजा की अवस्ता बहुत सोच निये थी किन्तु जैसे दबी हुई आग हवा लगते ही प्रदिप्थ हो जाती है उसी प्रकार इस संकट का ग्यान होते ही उनके जरज़त शरीर में विरात्मा चमक उठी वे पालके का परदा उठा और बाहर निकला है धनुष पान हाथ में ले लिया किन्तु वे धनुष जो उनके हाथ में इंद्र का वजर बन जाता था इस समय जरा भी न जुका सिर में चक्कर आया, पैर थर राय और वे धर्ती पर गिर पड़े भावी अमंगल की सूचना मिल गई उस पंख रहीत पक्षी के सद्रश से जो साब को अपने तरफ आते देखकर उपर को उचकता और फिर गिर पड़ता है राजा चमपतराई फिर संभल उठे और फिर गिर पड़े सारंदा ने उन्हें समाल कर बैठाया और रो कर बोलने की चेश्टा की परन्तु मुहूं से केवल इतना निकला प्रान नात इसके आगे मुहूं से एक शब्द भी ने निकल सका आन पर मरने वाली सारंदा इस समय सधर्ण इस्त्रियों की बानती शक्ति हीन हो गई लेकिन एक अंज तक यह निर्बलता इस्त्रियों जाते की शोबा है चंपत राय बोले सारं देखो हमारा एक विर जमीन पर गिरा शौक जिस आपत्ती से याव जीवन डरता रहा उसने इस अंतिम समय में आ गिरा मेरी आखों के सामने शत्रू तुम्हारे कोमल शरीर में हात लगाएंगे और मैं जगहें से हिल भी ने सकूंगा हाई मृतू तु कब आएगी ये कहते कहते उन्हें एक विचार आया तलवार की तरफ हात बढ़ाया मगर हातों में दमने था तब सारंधा से बोले प्रिये तुमने कितने ही अवसरों पर मेरी आन नभाई है इतना सुनते ही सारंधा के मुर्जाई हुए मुख पर लाली दोड़ गई आसु सूब गए इस आशा में कि मैं पती के कुछ काम आ सकती हूँ उसके हिर्दे में बलखा संचार हो गया वहे राजा की ओर विश्वास सुपा तक भाव से देखकर बोली इश्वर ने चाहा तो मरते दम तक निभाऊंगी रानी ने समझा राजा मुझे प्रान देने का संकित कर रहे है चमपत राए तुमने मेरी बात कभी नहीं डाली सारंदा मरते दम तक ने डालूँगी राजा यह मेरी अंतिम याचना है इसे ऐसे विकार में करना सारंदा ने तलवार को निकाल कर अपने वक्सिस तल पर रख लिया और कहा यह आपकी आग्या नहीं है मेरी हार्दी का विलाशा है कि मरूं तो यह मस्तक आपके पद कमलों पर हो चमपत राए तुमने मेरा मतलब नहीं समझा क्या तुम मुझे इसलिए शत्रू की हाथ में छोड़ जाओगी कि मैं बेडिया पहने हुए दिल्ली की गलियों में निंदा का पातर बनू राजा यह मेरी अंतिम प्रार्थना है जो कुछ कहूंगा करोगी राणी सिर के बल करोगी राजा देखो तुमने वचन दिया है इनकार ने करना राणी काप कर आपके कहने की देर है राजा अपनी तलवार मेरी छाते में चुभा दो राणी के हरदय पर वजर पात्सा हो गया बोली जीवन नात इसके आगे वह और कुछ ने बोल सकी आखों में नराशे चा गया राजा मैं बेडियां पहनने के लिए जीवित रहना नहीं चाहता राणी मुझे ये कैसे होगा पाचमा और अंतिम सिपाई धरती पर गिरा राजा ने जुझला कर कहा इसी जीवन पर आन निभाने का गर्व था बादिशा के सिपाई राजा की तरफ लपके राजा ने निराशे पूर्ण भाव से राणी की ओर देखा राणी शन भर अनिश्चित रूप से खड़ी रही लेकिन संकट में हमारी निश्चयात्मक शक्ती बलवान हो जाती है निकट था कि सिपाई लोग राजा को पकड़ ले कि सारंधा ने दामनी की बानती लपक कर तलवार राजा की हरदे में चुभा दी प्रेम की नाव प्रेम की सागर में डूब गई राजा की हरदे से रुधिर की धारा निकल रही थी पर चेहरे पर शांती चाही हुई थी कैसा हरदे है वह इस्त्री जो अपने पती पर प्राण देती थी आज उसकी प्राण घाती का है जिस हरदे से अलिंगित होकर उसने योवन सुख लूटा जो हरदे उसकी अभिलाशाओं का केंदर था जो हरदे उसकी अभिमान का पोशक था उसी हरदे को सहरंदा की तलवार चेद रही है किसी इस्त्री की तलवार से ऐसा काम हुआ है आहा, आत्मा विमान का कैसा विशाद में अंत है उदेपूर और मारवाड के इतिहास में भी आत्म गोरव की ऐसी घटनाएं नहीं मिलती बादशाही सिपाही सारंदा का ये सहस और धहरिय देकर धंग रह गए सरदार ने आगे बढ़कर कहा, रानी सहीबा, खुदा गवा है, हम सब आपके गुलाम है आपका जो हुक्म हो, उसे बैसरो चस्म बजा लाएंगे सारंदा ने कहा, अगर हमारे पुत्रों में से कोई जीवत हो, तो ये दोनों लासें उसे सौप देना ये कहे कर उसने वही तलवार अपने हिर्दे में चुबाली, जब वह अचित होकर धर्ती पर गिरी, तो उसका सिर राजा चंपतराय की चाती पर था झान का पर गिर्चा का लाएंगे ये सकान का लाएंगे ये सकान कीन